हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, फिर से एक नया वीडियो में आप सभी का स्वागत है roshni family vlogs channel में। तो आज की ब्लॉग की शुरुआत हो रही है दोपहर के टाइम में और कपड़े सिलने के साथ। तो यहाँ पर मैं कपड़ा सिल रही थी, साड़ियाँ जो ब्लाउज़ सिलने के लिए देते हैं तो ब्लाउज़ को मैंने अलग कर लिया है। उसके बाद उसके किनारे है ना, वो मैं सील दे रही हूँ। और बच्चे स्कूल से आ गए थे, सारे बच्चे खेल रहे हैं, कोई पेड़ पर चढ़े हुए हैं अमरूद खाने के लिए और कोई बाहर पर खेल रहे हैं। और चांदनी अभी अमरूद के पेड़ से नीचे उतरी थी। सारे बच्चे यहीं पर इकट्ठा हो जाते हैं, फिर इधर उधर होते हैं। साथ में रोहन को भी अमरूद मिला था तो वो मेरे लिए दिया था खाने के लिए। और जो कपड़े सिलने थे सारे कपड़े सिल ली हूँ। उसके बाद देखिए आज मौका मिला हमको यहाँ पर उधड़ पाधड़ करने के लिए। तो यहाँ पर ना ये ईंटा लगा हुआ था, जब बारिश होती है तो पूरा ईंटा धो देता है, एक भी मिट्टी नहीं बचता है, तो बहुत ख़राब लगता है देखने में। तो मैं सोची कि यहाँ की ईंटा है ना एक्स्ट्रा वाला, उसको मैं हटा देती हूँ, क्योंकि यहाँ पर बैठने के लिए भी छोटा सा मैंने बनाया था, तो लगा कि चलो इसको हटा देते हैं और यहाँ पर ईंटा उटा नहीं रखेंगे। तो वही मैं कोड़ी से निकाल रही थी। और ये दोपहर का टाइम है, जो सिलाई उलाई करने के बाद मैं थोड़ा सा अपने घर की रूटीन में करती हूँ, वही टाइम है। तो अभी यहाँ की जो जितने भी ईंटा है ना, जो मैं लगा करके रखी हुई थी, सारे ईंटा हम निकाल देंगे, एक दो छोड़ देंगे क्योंकि चूल्हा के पास भी है सामने, तो उसको छोड़ देते हैं और यहाँ पर बराबर कर देंगे। और यहाँ पर चूल्हा हमको भी अच्छा नहीं लग रहा है दोस्तों, क्या करें, लेकिन हमारे घर पर ना वैसा जगह भी नहीं है कि हम कहीं पर चूल्हा बना लें अच्छी तरह से, तो यहीं पर हम अभी छोड़ देते हैं। आप लोग भी बोलोगे कि अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे भी नहीं लग रहा है, लेकिन क्या करें, अब कहाँ बनाए वो सोचना पड़ेगा। उस जो कबाड़ी रूम आप लोगों को मैं दिखा रही थी वहीं पर कोशिश करेंगे बनाने की। अब देखिए बनता है कि नहीं। वहाँ पर भी अंधेरा लगता है थोड़ा सा, तो फिर मन भी नहीं लगता है कि वहाँ पर भी चूल्हा बनाए। तो देखिए अब क्या करते हैं, यहाँ पर भी अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि ये ओरियानी के नीचे है, जस्ट ओरियानी के नीचे है चूल्हा। तो खैर नहीं भीगता है, लेकिन उसके जो रहता है ना चूल्हा के पास, तो वहीं पर जस्ट पानी गिरता है, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा ख़राब यहाँ पर हो जाता है जब बारिश होती है, तो अच्छा भी नहीं लगता है देखने के लिए। तो चलिए यहाँ पर जितने भी राख था ना वो उठा देते हैं, और कोयला था, कोयला हम जलाते हैं तो इसमें बच जाता है, तो उसको हम उठा करके रख लेते हैं और उसके बाद उसको भी धो करके हम अपना काम में ले लेते हैं।
तो साइड कर देंगे सारे चीज़ें। उसके बाद हम अच्छे से यहाँ पर मिट्टी से लिपाई कर देंगे। मिट्टी हम भिगा करके रखे हैं, थोड़ा सा मिट्टी ले आए थे अभी अभी और पानी डाल करके छोड़ दिए हैं। कई दिनों से यहाँ पर लिपाई की काम भी नहीं हुई है, तो उसकी वजह से मिट्टी भी निकले हुए हैं। तो एक बार झाड़ू लगा देते हैं और ये मिट्टी हम रखे हैं तो उसको हम अभी छाप देंगे थोड़ा थोड़ा करके और लिपाई भी कर देंगे मिट्टी से। तो लिपाई पुताई करने के बाद तो चमक ही जाता है, लेकिन रह गया है कि बारिश हो जाती है। आजकल बारिश का दिन भी है तो फिर बारिश हो ही जाता है कभी ना कभी, सुबह या शाम में कभी ना कभी हो जाता है, तो उसकी वजह से भीग जाता है। चूल्हा खैर नहीं भीजता, एक भी चूल्हा नहीं भीजता। इसमें बारिश भी होगा ना, जितना भी बारिश होगा, अगर यहाँ पर हम चूल्हा जलाएंगे तो चूल्हा कुछ नहीं होगा, लेकिन इसके बगल में जो हम ईंटा अभी हम निकाले हैं वहाँ पर पानी गिरता है, उसकी वजह से ख़राब लगता है। तो दीवार भी थोड़ा हम लीप देते हैं और उसके बाद हम चूल्हा को लिपाई करेंगे साथ में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी लग रही है ज़रूर बताइएगा कमेंट में। हमारा वीडियो, वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगता हो और आप नए हैं मेरे वीडियो में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह से अपना घर की रूटीन, अपनी घर की साफ़ सफाई और जो भी मैं लिपाई पोताई की काम करती हूँ आप लोगों से मैं शेयर करती रहती हूँ। तो प्लीज़ आप लोगों को अगर देखना पसंद हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कमेंट पढ़ करके बहुत ज़्यादा दिल खुश हो जाता है आप लोगों की कमेंट पढ़ करके, इसलिए कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों, आशीर्वाद दीजिएगा और इसी तरह से प्यार सपोर्ट बनाए रखिएगा। तो चलिए लिपाई करते हैं चूल्हा की। राख उख सारे हम उठा लिए हैं। उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा मिट्टी भी छाप दिए थे, क्योंकि कई दिनों से यहाँ पर लिपाई नहीं हुई है। जब भी बारिश होती है ना तो हम यहाँ पर लिपाई करना बंद कर देते हैं, क्योंकि कोई फ़ायदा ही नहीं होता है। जब बारिश हो जाता है ना तो सब धो करके ले जाता है, तो फिर लिपाई करना कोई काम की नहीं रह जाता है। इसलिए हम यहाँ पर जब बारिश होती है तो लिपाई नहीं करते हैं। लेकिन आज मैंने सोच रखा है कि आज रोटी बनेगा, तो उसकी वजह से चूल्हा में हमको रोटी बनाना अच्छा लगता है। गैस में थोड़ा खड़ा हो करके रोटी बनाना पड़ता है और हमारा सेल्फ है ना जो मिट्टी का है, हाँ मिट्टी का है, वो थोड़ा पतला है तो फिर उसमें बनता नहीं है, इसलिए हमको नीचे ही पकाना अच्छा लगता है। तो इसलिए मैं यहाँ पर चूल्हा की श्रृंगार करने लगी हूँ। तो अब देखिए यहीं पर हम बनाना चाह रहे हैं, बनता है कि नहीं, तो आप लोग पूरा वीडियो पर बने रहिएगा तो पता चल ही जाएगा कि हम कहाँ रोटी बनाते हैं। अब बहुत दिन भी हो गए हैं रोटी खाए हुए, तो बच्चे कई दिनों से बोल रहे हैं कि मम्मी एक दिन रोटी बनाओ, रोटी बनाओ, रोटी खाना है। और रोहन के पापा को भी आदत हो जाता है खाने के लिए, तो वो रोज़ खोजते हैं रोटी। तो एक बार उनका पेट ख़राब हो गया था तो डॉक्टर मना किए थे कि रोटी नहीं खानी है, तेल रोटी नहीं खाना है, गैस बन जाता है। तो जब धूप था ना उस टाइम इनका पेट बहुत ज़्यादा ख़राब था, तबीयत ही ख़राब हो गया था, तो उसकी वजह से डॉक्टर मना किए थे, तो रोटी नहीं बन रहा था। तो बच्चे आजकल बोलने लगे हैं कि रोटी बना दीजिए, तो मैं सोची कि चलो बना देते हैं। एक पैकेट हमने बना कर मंगा करके रखे हुए हैं।
तो आज हम रोटी बनाएंगे। तो सोच तो रखी थी कि पराठा बनाएंगे, लेकिन टाइम ही नहीं मिला बनाने के लिए, तो सिंपल सा रोटी ही बना देते हैं। पराठा जो तेल वाला होता है वो ही बना देते हैं, तीन कोन वाला रोटी। हमारे घर पर तीन कोन रोटी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और सुबह के टाइम में तो बच्चों के लिए रोटी ही अच्छा होता है नाश्ता करके जाने के लिए, क्योंकि सुबह में भागम भाग काम होती है, तो रोटी झट से बना दो तो अचार या चटनी चाहे सब्जी बन गया तो सब्जी से खा करके चले जाएंगे। तो मैं सोचती हूँ कि अब रोटी ही बना देंगे नाश्ता के लिए, क्योंकि जल्दी स्कूल होती है आजकल बच्चों की, तो वो लोग भी कभी खा पाते हैं कभी नहीं खा पाते हैं। अगर घर पर नहीं भी खा पाएंगे तो हाथ में पकड़ के वो खाते खाते चल जाएंगे, इसलिए रोटी ही अच्छा है बच्चों के लिए। तो देखिए लिपाई हो गई थी, उसके बाद चकाचक दिख रही है चूल्हा। और चूल्हा के बगल में भी अभी हम यहाँ पर उबड़ खाबड़ कर दिए हैं कोड़ कोड़ के, तो वो भी हम चिकना कर देंगे, थोड़ा लेप जैसा कर देंगे। तो एक दिन में तो अच्छा नहीं दिखाई देगा, लेकिन दूसरा दिन और लिपाई करेंगे तो अच्छा ज़रूर दिखेगा, क्योंकि अभी तो पूरा सब जगह गीला गीला है, बराबर नज़र आ रहा है सब जगह। और ईंटा भी बहुत ज़्यादा है, इसको हम अभी अच्छे से कहीं पर रख देंगे ताकि ये देखने में भी अच्छा लगेगा और एक जगह अपना सेब में रहेगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा लिपाई भी कर दिए। आप सभी को साइड करते हैं ईंटा ऊटा थोड़ा सा और इधर है लिपने के लिए, वो भी हम लिप देंगे। उसके बाद हम एक जगह रख देंगे ईंटा सबको समेट के, फिर झाड़ू लगाएंगे। और उसके बाद हम थोड़ा सा, आज गर्मी भी लग रही थी, सुबह में धूप था आज बहुत ज़्यादा, और उसके बाद अचानक ऐसी हो रही है, भाप रहा है कि पता नहीं क्या ऐसे बारिश होने वाला होगा तभी ऐसा होता है, लेकिन शाम में बारिश हो ही जाता है। वो तो मैं वीडियो नहीं शूट की हूँ, रात में आई थी बारिश, बारिश जब हम लोग खाना वाना खा गए थे ना, उसके बाद बारिश हुई थी, तो हम लोग सोने के लिए जा रहे थे, तो हम वीडियो नहीं बनाए थे रात में। और ऐसे भी हम वीडियो ज़्यादातर रात की नहीं बनाते हैं। तो ईंटा को देखिए हम समेट लिए हैं वहाँ पर अच्छे से, और अभी थोड़ा सा लग रहा है कि हाँ चूल्हा है। तो उसके बाद हम झाड़ू लगा देते हैं। और झाड़ू जब भी लगाओ ना दोस्तों तो कचरा की कमी नहीं रहती हमारे घर पर, कचरा इधर उधर मतलब रहता ही है, क्योंकि बच्चे ना आजकल पेड़ में बहुत ज़्यादा चढ़ते हैं, पत्ते लकड़ी गिराते रहते हैं, तो और भी ज़्यादा हो जाता है। दिन भर झाड़ू करो फिर भी ख़त्म नहीं होगा कचरा हमारे घर पर। तो चलिए सबको हम झाड़ू लगा देते हैं और उठा करके साथ में फेंक ही देंगे, क्योंकि अभी टाइम है। और उसके बाद हम चूल्हा जलाएंगे। चूल्हा भी जलाना पहले पड़ता है, क्योंकि अभी कच्चा चूल्हा भी है, अभी हम लिपाई किए हैं तो कच्चा भी है, थोड़ा सा जल्दी जला देते हैं ताकि ये धीरे धीरे जलते रहेगा। तब तक हम अपना नहा धो लेंगे, साफ़ सुथरा हो लेंगे, फिर आएंगे खाना वाना बनाने के लिए। तो चूल्हा हम जला लेते हैं, लकड़ी डाल दिए हैं और ये कोयला, तो बहुत कोई कोयला चूल्हा कैसे जलाते हैं पूछते हैं दोस्तों, तो इसी तरह से हम जलाते हैं। पहले लकड़ी डाल देते हैं, फिर कोयला, फिर नीचे से कुछ आग डाल दो, या तो लकड़ी में ही आग डाल सकते हो, उसके बाद कोयला डाल सकते हो। तो अपने अपने तरीके होते हैं जलाने की।
और उसके बाद थोड़ा सा गिल्ला था यहाँ पर तो मैं सोची सूतरी वाला बोरा, ये आलू का बोरा है तो उसी को हम बिछा देते हैं। और हम भी आ गए थे। पूरा तो नहाए नहीं, लेकिन आधा नहाए हैं, उसके बाद हम बैठ गए हैं आटा गूंदने के लिए, क्योंकि आज रोटी बनेगी। बच्चे बहुत खुश थे आज कि कब बनेगा माँ, कब बनेगा माँ। रोहन, रोहनी बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे कि कब बनेगा। तो यहाँ पर हम आटा लगा दिए हैं, उसके बाद हम बैठ गए हैं सब्ज़ी के लिए। तो सब्ज़ी आज बन रही है आलू और बरी की। आप लोग आलू बरी बरी की सब्ज़ी देख देख के हमारे वीडियो में मुकर जाएंगे, लेकिन हमारे घर में यही पसंद करते हैं दोस्तों, तो अब क्या करें, और ज़्यादा चलता भी है। तो यहाँ पर हम मसाला वसाला भूंज दिए थे, फिर हम डाल दिए हैं बरी को भी साथ में, आलू भी भूंज लिए थे। फिर अभी हम इसको ढक देते हैं और इधर हम फटाफट रोटी बेल लेते हैं। एक दो रोटियां बेल लेंगे। और ये नया है ना तवा, देखिए हड़बड़ी में इस तरह से होता है। अभी लेट भी हो रहा था दोस्तों, और हम हड़बड़ हड़बड़ से बना रहे थे, क्योंकि अभी रात के टाइम है, पौने पौने सात बजे लगभग गाड़ी आ जाती है, नहीं पौने सात बजे नहीं, सवा सात बजे आसपास गाड़ी आ जाती है और ऑटो आ जाती है हमारे घर के पास साढ़े सात बजे। तो उसी के अनुसार हमारे घर पर खाना खाते हैं। तो अभी टाइम हो रहा है, अभी जब गाड़ी आ जाएगा उसके बाद ये लोग झट से अंदर करेंगे होटल को और फिर मांगेंगे खाना। तो उनके आने तक हमको खाना बनानी है। तो फिर हड़बड़ हड़बड़ सी काम हो रही थी, उसी में एक रोटी में बहुत ज़्यादा तेल हो गया, लेकिन उसको हम कई रोटियां में उसको कर दिए तो फिर बराबर हो गया। तो फटाफट से हमारी रोटियां भी बन जाती है, सब्जी भी बन जाती है। और ये देखिए हम खाने के लिए निकाले हैं, तो आप लोग भी आ जाइए खाने के।